तो हाँ जी क्या हाल चाब? तो भाई एक ए ब्रैंड है जो कि अपने ही स्मार्ट फून को री ब्रैंड करके लांच करती है जी हाँ उसका और कोई नहीं है उसका नाम है रियल मी जी हाँ, रेल मी रेडी है अपने रेल मी नार्जो सेवेंटी टर्वो को लेकर जीना, अब क्या दिखने में कैसा होने वाला है, क्या किस device का ये rebrand होने वाला है, अपने ही device को rebrand करीगी ये, और क्या खास होने वाली है, क्या prize होगी, सब बताने वाले हैं, और कब तक launch होगी, तो देखिए बताया है कि September के मन्थ में launch होगा, जहां तक मुझे पता चल रहा ह है, जहाद मुझे लगता है, ये मेरी prediction है, कि 15 September को sale सुरू होगी Flipkart की, Big Billion Days और Amazon का भी होगा great festival season sale चलता है, तो उसी के पहले ही ये launch कर देगी, और sale में ही इसकी sale मत्तब जो sale सुरू होगा, ये डिवाली और दैसेरा वाली, उसी में इसकी first sale सुरू कर सकती है, ये मुझे लग रहा है, डेट भी सामने नहीं आया, आएगा मैं आवको बताओंगा, एक्सी प्लो कर लिजेगा, क्या खास होने वाली ये सब बताने वाले हैं, जल्दी से वीडियो को लाइकर के जलो को सब्सक्राइब कर लिजेए, क्या आप लिए प्री होती है, मुझे थोड़ी सी बेनेफिट मिल डाती है, और हाँ, इस वीडियो की तुरूप पैसे का सबाएंगे, सब बताएंगे, खेर मैं हूँ आपको दोस्तों हो सनूप, आप देखने हैं, आपका खुद का टेक चैनल, टेकनो अनूप, तो हाँ जी चलिए देखते हैं भाईसाब, रियल्मी पैक के साथ, टास्टिक फ्रेम, ग्लास फ्रंट, निकि फ्रम में की जिसकी प्रोटेक्शन है, आप कहीं बताएं नहीं गया, पता चल रहा है, उर्तुए कब उतर से, की पांडा ग्लास का प्रोटेक्शन देखने को भी लगए, अनि की फोन को पर्सेस करेंगे, तो टेमप बात करें, डिजाइन देखेंगे, तो चेंजेस है यहांपस, देखेंगे, बैक साइट में, सेंटर में आपको स्कॉयर सेप में, ट्रीपल कैमरा की हाउसिंग देखने को मिल रही है, एलिए प्लेस के साथ, मैं नीचे रियल्मी की ब्रेंडिंग ये, फ्रंसेस की बात करें तो नो डाउट, सेंटर पेंचोर के साथ अपको फ्लैट डिस्प्ले देखने हो मिलेगा, जहांपर आपको 90% कास पास बॉलिट रिश्य होगी, बट गलर्स कर्पा में, तीन कलर्स है, पहला एक येलो, ये दुस्दा है ग्रीन, और एक है पर्पल कलर, तो अभी आप देख 6.67 इंच की Full HD+, 10-bit की अमुलेट पैनल, 24-12 इंटू, 1080 पिक्सल की स्क्रिन रिजोलेशन, 29 का स्पेक राइशी हो, 394 पिक्सल देंसिटी, 2000 इंट्स की पिक ब्राइटनेस, 120 हर्स की रिप्रेस रेट, 240 हर्स की टच सेंपनिंग रेट, HDR10 प्लस, वाइद मैं एलवन, फुल दिक्त नहीं है, और 2000 इंटना इनफ है, कोई दिक्कत नहीं है, रिफ्रेस रेक्टर से में कॉमिशन सांदर है, सोसल में जब पेज़े स्कॉल करेंगे, गेमिंग भी करेंगे, स्मूथ में नदर आने वाली है, सब कुछ तो सही है, लेकि इस सब कुछ राने के दिमाग कौन सा यूज किया गया, प्रोसेसर कौन सा यूज किया गया, क्या गेमिंग अलाइक है, चलिए बात करेंगे, पर्फॉववंस की, दूसरों पर्फॉवंस की बात करें, तो भाई बताया जा रहा है, इस डिवाइस को शक्ती देगी, मीडिया टेक के तोसे डैमेंसे की 7300, एनर जाना खुछ है नहीं, 4 निमेटर के फैब्रिक सान बनाए गए है, इनर्जी एफिसेंसी अच्छी रहती है, हेटिंग उचा काफी गम देखनों मिलता है, परस भाई साब वेपर चेंबर कूलिंग का भी सपोर्ट जेखनों को मिलने वाला है, यानि की हीट रिमिट के चांसे स लोगती कम होने वाले है, कितना पाउफुल है, चलिए नजर आटेस का रॉपस मिलता है, फोर कोटेक्स A78 जो की 2.5 गीगा हर सा क्लॉक किया गए, वहीं फोर कोटेक्स A55 जो की 2 गीगा हर सा क्लॉक किया गए, परफॉमेंस ठीक है, कोई खड़ाब नहीं है, प्राइस पन क अब इस डिवाइस से कितना आएगा साइट जादा आने वाले हैं, यहां पर टीज किया जा रहा है, गेमिंग को लेकर, आप देखोंगे, गेमिंग को लेकर यानि कि इसका थोर सा मतलब इसको अच्छा खासा मोडिफाइग करने वाली है, यहां पर ऑप्टोएशन अच्छ करने वाली हैं, गेमिंग कर सकते हैं, यहां पर लेकिन यहां पर न एक ही कैमरा बताएगा, यहां पहला मिलेगा 50MP मेंज सेंसर, सोनी लाइट या 600 सेंसर के साथ मेभी OIS देखने को मिल सकती है, साथ में को 8MP का अल्टरावाइट, 2MP सेंसर देखने को भी मिल सकती है, यहां हो सकता है बाई साब 2-2 MP के चिपका दिया जा सकता है यहां 8 MP तो यह prediction लगा जा रहे है कि ऐसा हो सकता है फिलाल 4 के 60 Fs, 1080, 30 पे रिकॉर्ड कर सकते हैं यानि 4 के 30 Fs, 1080, 120 पे रिकॉर्ड कर सकते हैं मैंने गलत बोल भी आप आपके खूपसरक चेहरे को करचे के रिल्स आने के लिए 16 MP तो इस दिवाइस को जानत फूकने के लिए पूरे 5000 mAh की बैटरी, 80 Watt की चार्णी सपोर्ड चार्जर बॉक्स में डेफिनेटली देखने को मिलेगा, बैककप शान दने का कि देखा, डेफिनेटली करता को ओपर कैसी यूज करते हैं लेकिन आप बात करें, सेंसर सिक्योरिटी प्राइविसी की अब बात करेंगे, जो सौट्वेर की बात करें दो बताया कि लेकर आप डेफिनेटली देखने को मिलेगा, सेंसर में जारा की चीज ध्यान ख्यात रखा गया है अब बात करें असके सौट्वेर की दोस्तों सौट्वेर की बात करें तो बताया कि लेकर एस एंड्रॉइट 14 को पर आउट और डिवर्स रियल्मी उई 5.0 देखने मिलेगा, सेंसर में जाकर एज़ा करेंगे तो आपको युवाई एक्स पर अच्छी मिल जाती है, रही बात आपडेट्स आपकी तो 2 साल पैसे कैसे कमाएंगे और प्राइस क्या होगी इस दिवाइस को किसकी भी ब्रेंड है, चलिए बात करते हैं, प्राइस की उससे पहले अपना एक टार्गेट है, जल्ली से वीडियो को लाइक करें, 200 लाइक टार्गेट है, पहुंचा दिजे, शेर कीजिए अपने फ्रेंड प्राइस की बात करें, तो बताया जा रहा है कि इसकी जो प्राइस होगी तो वह 18,000 के अंदर देखने को मिलना है, 18,000 के अंदर, और पर लेंगा ही, तो यह आपका आजाएगा, 16,500 तक आजाएगा, अब किसकी रीब्रेंड है, सारे स्पेक्स देखेंगे न, तो कहीं न कह आपको Realme 13 Plus का ही रीब्रेंड लगने वाला है, अपने ही डिवाइस को रीब्रेंड करने वाली है, पहले यह लॉंच होगा, उसके बाद ही इसको लॉंच कर दिया जाएगा, थोड़ा वा डिजाइन ओपर नीचे किया गया है, बस, तो फिलाल मैं आपसे पूछना चाहता ह अपने माँं पंसे तरहां, इसको बहाद आपाई लगनावन चाहती करेंगे है, इसलिकना जमी टाफ़ा टार्जेट पहुंचा दिजिया और शेयर किजिए जिशनाएं पर सब्साइब करें लИ्वीडियो में नेटम के साथ तब तक के लिए जाहें होगा, प्राइस क्या ह झाल झाल